नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शुभम सिसोदिया और let's crack UPSC CSE Hindi पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप देख रहे होंगे एक तरफ की एक तरफ है आपके स्क्रीन पे काला हिरन और दूसरी तरफ है एक माँ काले हिरन के बच्चे को दूध पिलाती हुई। ये जो महिला है काले हिरन के बच्चे को जो दूध पिला रही है, ये दिखाता है कि किस तरह से जो बिश्नोई समाज है उसका काले हिरन के साथ उसका जो जुड़ाव है, भावनात्मक रूप से, आध्यात्मिक रूप से वो उस जुड़ाव को दर्शाता है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये हिस्ट्री कहां से शुरू होती है, कहां से शुरुआत होती है, क्या महत्व है बिश्नोई समाज में काले हिरण का, किस तरह से ये इसे पूजते हैं और किस तरह ये काले हिरण के लिए अपनी जान की कुर्बानी तक देने को तैयार हो जाते हैं। साथ साथ हम देखेंगे कि काले हिरण की जो अभी हम जो पर्यावरण है हमारा उसमें क्या स्थिति है, क्या कंडीशन है, सारी पूरी जो कहानी है उसको हम डिटेल से जोड़ने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि बिश्नोई समाज के अंतर्गत जो काला हिरण मामला है ये काफ़ी चर्चाओं में बना हुआ है। जैसा कि देखेंगे कि एक अभिनेता salman khan के ऊपर जो उसके केसेस लगे हुए हैं उसको देखेंगे हम केस कहाँ से शुरू होता है। साथ में हम ये भी देखेंगे कि कहाँ पर आके जो ज़्यादा ये हर बार ये चर्चाओं में बना रहता है। तो हमने शुरुआत करी है जो हमारा ये जो बिश्नोई समाज है, बिश्नोई समाज में एक जो इनके आध्यात्मिक गुरु हुआ करते थे, गुरु का नाम था Guru Jambheshwar, जिन्हें जम्भाजी के नाम से भी जाना जाता था और इन्हें पंद्रहवीं शताब्दी में बिश्नोई समुदाय की स्थापना करी थी। यानी कि पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड ले रहे हैं कि बिश्नोई जो बिश्नोई समुदाय है ये इसका इवॉल्व कैसे होता है ये। तो यहाँ पर Guru Jambheshwar का योगदान हमें यहाँ पर इनकी स्थापना में देखने को मिलता है। ये जो संप्रदाय था इसका मार्गदर्शन जम्बाजी के जो उनतीस सिद्धांत थे उनके द्वारा होता है। यानी कि जम्बाजी ने जो उनतीस सिद्धांत दिए थे उन उनतीस सिद्धांतों पर चलता है ये जो बिश्नोई समाज है। और उन्हीं उनतीस सिद्धांतों में से एक सिद्धांत है इनका कि ये पर्यावरण और जो जंगली जीव जंतु होते हैं उनका संरक्षण करते हैं और उनको बचाने के लिए ये अपनी जान की बाजी भी लगा देते हैं। इन सिद्धांतों में से एक सिद्धांत इन पर इनका जो था वन्य जीवों के संरक्षण पर और सुरक्षा जो है इस पर केंद्रित है। अब हम यहाँ पर बात करें तो जो अगर एक इनकी मान्यता है, एक इनकी जो धार्मिक मान्यता है बिश्नोई समाज की, वो ये भी मान्यता है कि इनके गुरु जो जम्ब जो जम्बेश्वर जी थे उन गुरु जी के बारे में बताएं तो ये इनका ये मानना है कि उनका जो अवतार है वो वापस से काले हिरण के रूप में ही पृथ्वी पर आया है, इसलिए भी इनका जो धार्मिक जुड़ाव है काले हिरण के साथ वो भी हमें देखा जाता है। हम यहाँ पर बात करें तो ये जो बिश्नोई समाज है ये पेड़ों और जानवरों की कड़ी सुरक्षा करता है। इस कड़ी सुरक्षा की हद आप तब तक देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि जो रेगिस्तान वाला एरिया है, जब उस टाइम पे वहाँ पे पानी और खाने की जो दिक्कत है वो क्रिएट हो जाती है, तो यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ का जो समुदाय है, जो बिछड़े हुए बच्चे हैं या फिर वहाँ के जो जानवर हैं उनके लिए खाना और पानी की व्यवस्था करते हैं। इवन जो भी मैंने आपको शुरुआत में एक पिक्चर दिखाया था कि एक बिछड़े हुए काले हिरन के बच्चे को एक माँ अपने बच्चे के हिस्से के दूध को उसको पिला रही है, तो आप इनका जो भावनात्मक जुड़ाव है जीव जंतुओं के साथ, पर्यावरण के साथ, उस भावनात्मक जुड़ाव को देख सकते हैं। उसके बाद इनके बारे में जैसा मैंने बताया कि ये संरक्षण जो पर्यावरण है, जीव जंतु हैं, उनको बचाने के लिए अपनी जान की बाजी भी लगा देते हैं और ऐसा होता आया है। क्योंकि मैं आपको एक पर्यावरण आंदोलन के बारे में बताऊंगा, चिपको आंदोलन क्या था, तो वो इसी से संबंधित है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। काले हिरण को Guru Jambheshwar के अवतार के रूप में इनके द्वारा माना जाता है, इसलिए भी इनका एक थोड़ा ये धार्मिक मामला यहाँ पर हमें देखने को मिलता है।
अब देखते हैं कि ये जो केस है किस तरह से इसकी जो कड़ी है वो जुड़ी हुई है। तो ये एक मूवी है, हो सकता है आप में से बहुत लोगों ने देखी होगी, हम साथ साथ हैं। इस मूवी में जो अभिनय जो अभिनेता और जो अभिनेत्री हैं सारे के सारे, इनमें से इस मूवी की शूटिंग हो रही थी जोधपुर में, जोधपुर के गांव में मूवी की शूटिंग हो रही थी। तो उस मूवी की शूटिंग के दौरान पे अभिनेता salman khan के द्वारा दो जो काले हिरण हैं उनका शिकार किया गया था और तब से ये मामला पूरा चलता आ रहा है। अब जैसा मैंने बताया कि बिश्नोई समाज के द्वारा काले हिरण को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। इनकी शिकार करने के बाद, salman khan के शिकार करने के बाद जो है इनके जो नाराजगी है उसका सामना करना पड़ा और बिश्नोई समाज से कोई माफी भी नहीं मांगी गई। ये सारे जो काम हैं, ये जो सारी पूरी घटनाक्रम है, ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। अब हम जैसा मैंने आपको बताया एग्जैक्टली अगर टाइम के बारे में बात करें तो सितंबर 1998 का टाइम होता है। salman khan, सैफ अली खान, तब्बू, सोनाली बेंद्रे, इनके द्वारा जो शूटिंग है उस गांव में करी जा रही थी और उस शूटिंग के दौरान ही कथित तौर पर जो काले दो हिरण थे, दो काले हिरण थे, इनका शिकार करने की बात यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। अब जो बिश्नोई समुदाय है उन अभिनेताओं के प्रति गुस्सा इनमें देखने को मिला और ये इन घटनाओं में जो सारे लोग शामिल थे उनके प्रति भी नाराजगी जो है इनमें देखने को मिलती है। एक रिपोर्ट के अनुसार अगर हम बात करें बिश्नोई समाज के बारे में तो बिश्नोई महिलाएं अनाथ काले हिरण के बच्चों को स्तनपान कराती हैं, जैसा मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको जो एक इमेज दिखाई थी। अब हम एक और बात कर लेते हैं, कुछ और जो रिपोर्ट्स हैं वो क्या बताती हैं। 1730 में तीन सौ बासठ बिश्नोइयों को मार डाला गया था जब वे पवित्र पेड़ों की कटाई का विरोध कर रहे थे। कहानी सुनिए, पूरी कहानी क्या थी। तो जैसा मैंने बताया कि जब पेड़ों से, यानी कि इनके जो गुरुजी थे, जो थे गुरुजी के द्वारा जो इनके सिद्धांत दिए गए उनमें ये पेड़, जंगल, पर्यावरण, जीव जंतु, इनके साथ इनका जो जुड़ाव है बहुत ज्यादा रहा है। होता क्या है, इसी एरिया में एक राजा हुआ करते थे और राजा का नाम देखेंगे, उनके बारे में डिटेल देखेंगे, कारण देखेंगे। तो उस राजा को अपना महल बनाने के लिए लकड़ी की जरूरत होती है और लकड़ी के उपयोग के लिए, लकड़ी इकट्ठा करने के लिए उसने जो जंगल के पेड़ थे उनकी पेड़ों की कटाई शुरू करवाई। अब जैसा मैंने बताया बिश्नोई समाज तो पेड़ों से बहुत ज्यादा प्यार करता है, तो उसके द्वारा जो वहां की महिलाएं हैं, वहां के जो लोग हैं, उनका विरोध करा गया। लेकिन जो महाराजा के जो सैनिक थे उन महाराजा के सैनिकों के द्वारा इन सारी चीजों को नहीं रोका गया। आप यहां पर देख सकते हैं ये इमेज। तो जो महाराजा के सैनिक आ रहे थे तो इन लोगों ने पेड़ों को, जो पेड़ काटने के लिए आ रहे थे, तो इन पेड़ों को बचाने के लिए ये लोग पेड़ों से लिपट गए। इसी को नाम दिया गया चिपको आंदोलन। जब हम एनवायरमेंट पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से हम इस आंदोलन को पढ़ते हैं। लेकिन उसके बाद भी इस महाराजा के सैनिक नहीं रुके और हम देखेंगे कि लगभग 300, 350 से लेकर 400 लोगों तक की हत्या कर दी गई इन सैनिकों के द्वारा, क्योंकि ये पेड़ों से चिपके हुए थे और इन सैनिकों के द्वारा जो कुल्हाड़ी से हमला करके, क्योंकि पेड़ों को काटना इनके लिए जरूरी था, इन सारी चीजों को जो ये, ये जो घटना है इसको अंजाम दिया गया था। अब कहानी हमें जो शुरुआत देखने को मिलती है यहाँ पे कि आगे हम ये भी देखेंगे किस तरह से राजा को माफी मांगनी पड़ी थी, किस तरह से राजा भी इनके सामने उसे अपना जो गलती है वो उसको फील हुई थी। यहाँ पर इसके बारे में बात करें तो जो पवित्र पेड़ों की कटाई का विरोध कर रहे थे तो लगभग तीन सौ बासठ जो बिश्नोई समाज के लोग हैं उन्होंने अपनी जान की बलिदानी दे दी थी इन पेड़ों को बचाने के लिए। ये राजस्थान के तत्कालीन राजा महाराजा अभय सिंह, जो मैं बता रहा था कि महाराजा अभय सिंह इनका नाम था और ये अपना एक महल बनाने के लिए जो लकड़ी के प्रयोग के लिए इन पेड़ों को काटने के बारे में बात कर रहे थे।
ठीक, इस आंदोलन का जो नेतृत्व था वो अमृता देवी के द्वारा किया जा रहा था, जो कि अपने आप में विश्नोई महिला थी, जो अभी मैंने आपको जो दिखाया पेड़ से जो चिपकी हुई थी, उनके द्वारा इसका नेतृत्व किया गया। जो इस समुदाय की सदस्य थी। जोधपुर जिले का एक गांव है और उसका नाम है खेजडली। इस गांव के नाम पर ही खेजड़ी जो वृक्ष है इस वृक्ष से लिया गया है। अब मैंने आपको एक इमेज दिखाई थी आगे, यहाँ पर आप एक पेड़ देख सकते हैं, ये है खेजड़ी का पेड़। जानवरों के नाम पे तो मैंने आपको बताया, लेकिन जो खेजड़ी का पेड़ है इससे भी बहुत ज्यादा लगाव है जो बिश्नोई समुदाय है। क्यों? इसके पीछे का रीजन ये है कि ये एक पेड़ ऐसा है जो राजस्थान की कंडीशन है, वहाँ की जो ज्योग्राफी है, वहाँ का जो एनवायरनमेंट है, उसके अनुसार ही यहाँ पर पैदा होता है। और इसके बारे में हम बात करें तो वहाँ पर पानी की खोज के लिए ये सैकड़ों मीटर तक इसकी जो जड़ें हैं वो चली जाती हैं। प्लस जो एक वहाँ पर हम फली की बात करते हैं, फल की बात करते हैं, औषधियाँ, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कराता है ये पेड़ जो बिश्नोई समुदाय के लोग हैं, इसलिए इससे ज़्यादा जुड़ाव इनके द्वारा देखने को हमें मिलता है। ठीक है, उसके बाद हम आगे बात करते हैं तो ये आपने इमेज देख ही ली है। अब जैसा मैंने आपको कहानी बताई कि जिस तरह से अमृता देवी बिश्नोई के द्वारा जो आंदोलन था उसमें अपनी अपनी जो जीवन लीला है वो समाप्त हो गई, उनकी उन्होंने बलिदान दे दिया। उनके अलावा जो 360 के करीब लोग थे उन्होंने भी बलिदान दिया। जब ये खबर राजा तक पहुंची तो राजा भी अचंभित था कि कोई व्यक्ति पर्यावरण के लिए और वन्य जीवों के लिए कोई समुदाय इतना ज्यादा संवेदनशील कैसे हो सकता है। जब राजा को ये अपनी कमी महसूस हुई तो वो गया वहां पे और उसने सभी जो समुदाय था पूरा पूरे समुदाय से उसने माफी मांगी। और इतना ही नहीं, उसके साहस का सम्मान करते हुए माफी मांगने के बाद जो बिश्नोई गांव जितने भी थे उनके भीतर आसपास के जो पेड़ थे उन पेड़ों को काटना और उन जानवरों के शिकार पर हमेशा के लिए उस राजा के द्वारा प्रतिबंध लगा दिया गया। और इस तरह से पर्यावरण और वन्य जीवों का संरक्षण कर रहे थे। और ये प्रतिबंध उस एरिया में उन जो समुदाय के गांव हैं उनमें आज भी लागू है। उसके बाद हम बात करेंगे तो 2013 में पर्यावरण और वन जो वन मंत्रालय है इन्होंने अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार, इस पुरस्कार की शुरुआत करी उनके सम्मान में। ठीक है, जो वन्यजीव संरक्षण में शामिल व्यक्ति थे और जो संस्था थे उनको ये जो पुरस्कार है वो ये दिया जाता है। अब हम यहाँ पर बात करें अहिंसा, पर्यावरण प्रेम, महिलाओं का नेतृत्व और पेड़ों को गले लगाकर विरोध करने की ये जो नीति है, जैसे मैंने आपको बताया चिपको आंदोलन, ये अगर हम बात करें जो बिश्नोई समुदाय है वो सबसे पहला पर्यावरण आंदोलनकारी समुदाय हमें देखने को मिलता है। इसी चीज को फॉलो करा गया फिर उत्तर में हम देखेंगे उत्तराखंड के चमोली जिले में भी चिपको आंदोलन वहां पर हमें देखने को मिलता है। तो वहां पर जो उत्तराखंड में हिमालय जो राज्य है वहां पर भी 1973 में इसका इस्तेमाल करा गया, ये जो चिपको आंदोलन था इसको पेड़ों को बचाने के लिए, वहां के पर्यावरण को बचाए रखने के लिए। तो इस तरह देख सकते हैं इनका लगाव कितना ज्यादा है। मैं ये बात कहता हूं, अगर किसी समुदाय का किसी जो पर्यावरण में जो उनके पेड़ पौधे हैं, उनके जंगली जीव हैं, जो वन्य जीव हैं, उनके साथ अगर इतना बड़ा अगर उनका लगाव है, तो मैं कहता हूं जो आज के टाइम पे जो जलवायु परिवर्तन, वैश्विक तापन जैसी कंडीशंस पूरे विश्व के सामने चुनौती के रूप में आ रही हैं, ये हर समुदाय के अंदर ऐसी चीज़ें होनी चाहिए कि वो अपने आसपास के पर्यावरण और वन्य जीवों की सुरक्षा करने के लिए वो प्रतिबद्ध हों।
तो यहाँ पर हम देखेंगे, अब जब हम काले हिरण के बारे में बात कर लेते हैं तो इसकी स्थिति देख लेते हैं कि हमें इसकी क्या कंडीशन देखने को मिलती है। तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के बारे में हम बात करेंगे, वाइल्ड लाइफ एक्ट हमारा जो है इसके बारे में बात करेंगे तो ये अनुसूची एक में इसको ये जो है संरक्षण प्रदान किया गया है। आईयूसीएन के स्टेटस के बारे में बात करें तो लीस्ट कंसर्न की जो है इसको सूची में रखा गया, यानी कि कम चिंता का मामला है, ऐसी कोई खतरे वाली बात इसके जो अस्तित्व पर नहीं है। साइट्स के बारे में बात करें तो साइट्स क्या है, जंगली जीव और वनस्पतियों की लुप्तप्राय प्रजातियों में अंतरराष्ट्रीय जो व्यापार होता है उसका जो कन्वेंशन है अनुसूची तीन की जो मतलब इसकी जो अनुसूची तीसरी है उस तीसरी अनुसूची में ये जो काला हिरन है इसको रखा गया है। तो ये था पूरा मामला, किस तरह से हमने देखा कि किस तरह से पूरा जो ये समुदाय है किस क्यों इसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, कैसे गुरु जाम्भेश्वर से सारी चीज़ें शुरू होती हैं, कैसे पूरा चिपको आंदोलन हमें देखने को मिलता है। तो ये सारी जो इंपॉर्टेंट डिटेल थी उन सारी डिटेल को हमने डिस्कस करा। अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप देख सकते हैं अगर आप UPSC CSE एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी जानकारी हो सकती है। दरअसल अनअकैडमी का जो UPSC का Subscription है ये आप अवेल कर सकते हैं जस्ट इन ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में, और आप ये तभी इसको अवेल कर पाएंगे जब आप कोड लगाएंगे, and this code is Shubh fifty, this is my code. अगर आप ये कोड अप्लाई करेंगे कोर्स लेते टाइम तो आपको मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो आप अवेल कर पाएंगे। इस कोर्स की विशेषता देख लेते हैं तो बेसिकली ये जो बैच है यहाँ पर आपको 50% से ज़्यादा ऑफर इसमें देखने को मिलेगा और ये नौ महीने तक का एक्सटेंशन आपको ज़्यादा इसमें देखने को मिल सकता है। अगर इसके बारे में हम बात करें तो 10% इसके जो प्राइस हैं बहुत जल्दी इसमें बढ़ने वाले हैं। इसमें जो देखो 2023 में अनअकैडमी के जो प्लस कोर्स है उससे 70 से ज़्यादा सिलेक्शंस देखने को मिले हैं। कंप्लीट जीएससी से टेस्ट सीरीज, सारी चीज़ें, लेक्चर के PDF, PPT, mains test series और अनलिमिटेड एक्सेस सभी बैचों का और वन टू वन मेंटरशिप, सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पर मिल जाती हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो जो एक नंबर है अनअकैडमी का eight five eight five eight five eight five eight five, इस नंबर पर आप कॉल करके सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो ये थी हमारी पूरी वीडियो, ये था हमारा पूरा कॉन्सेप्ट। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जय हिंद।